Hello friend, welcome to mk garden. तो आप सब कैसे हैं? अच्छे हो, ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे फ्रेंड। तो मैं आज आप लोगों से बात करने वाली हूँ इन प्लांटों के बारे में जो पूरी गर्मी फ्लावरिंग करेंगे फ्रेंड। और आप लोगों को बीज भी नहीं ग्रो करना अगर पहले से रहा होगा अगर आपके गार्डन में ये प्लांट, तो ये अपने आप से उग जाएगा। अगर इसके बीज चिटक के जैसे ही ये फ्लावरिंग करता है फिर इसमें बीज बनते हैं और इसके बीज जहाँ कहीं चिटक का पड़ जाते हैं वहीं ये प्लांट ग्रो हो जाता है और बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है। तो आप लोग देख लीजिए, मैं आप लोगों को पूरी गर्मी खिलने वाले प्लांट दिखा रही हूँ। और ये प्लांट जो है ना पूरी गर्मी फ्लावरिंग करते हैं और भर भर के फ्लावरिंग करते हैं फ्रेंड। जैसे चांदनी हो गई, चाइना जोरा हो गया, टिकोमा हो गया, राखी बेल हो गई और मॉर्निंग ग्लोरी हो गई। ये प्लांट इतना ज़्यादा फ्लावरिंग करते हैं, इतना ज़्यादा फ्लावरिंग करते हैं कि आपका गार्डन फूलों से पूरा भर जाएगा। तो ये देख लीजिए, आज मैं आप लोगों को मॉर्निंग ग्लोरी दिखाने वाली हूँ। इसके बीज मेरे पहले से था और इसके बीज पड़ गए हैं और अपने आप से ये इतना ज़्यादा हो गया है कि मेरे गार्डन में चार चाँद लग गए हैं। इतना सुंदर फ्लावरिंग करता है और सुबह के टाइम ही फ्लावरिंग करता है। जैसे ही धूप आती है और नौ नौ दस बजते हैं, इसके बाद इसके फ्लावर सूख जाते हैं। फिर आपको सारा दिन इसके धूप फ्लावर जो हैं देखने को नहीं मिलेंगे। ये इसी टाइम फ्लावरिंग करता है और बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग करता है। तो देखिए इसमें कितने अच्छे अच्छे फ्लावर खिल रहे हैं गुज्जे में और पूरी गर्मी आप लोगों के गार्डन में फ्लावरिंग करेगा। आप इसको कहीं भी बेल बना के, बेल तो है ही है ये, कहीं भी इसको झड़ा सकते हैं। तो ये मेरे, मैंने इसको बनाया नहीं है, ये मेरे गमले के ही ऊपर है क्योंकि ये गर्मी बहुत है ना, तो इसको मैंने अलग से नहीं है, इस पूरे गमले में ही ये झड़ गया है और बहुत अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है फ्रेंड। बहुत खूबसूरत लगता है। अगर आप इस प्लांट को नहीं है तो आप लोग इसके बीज कहीं अगर मिल जाए तो आप इसको ग्रो कर सकते हैं। मैंने सौ रुपए के अमेज़न से ये बीज मंगाए हुए थे मॉर्निंग ग्लोरी के, मुझे बहुत अच्छे लग रहे थे ये फ्लावर, तो मैंने वहीं से मंगाए थे और बारह बीज मिले थे मुझे, समझ लीजिए सौ रुपये में बारह बीज मिले थे। और बारह में से आज मेरे पास इतने बीज भी इसके हो गए हैं और इसके प्लांट बहुत सारे ग्रो हो जाते हैं। चार पांच प्लांट इसके ग्रो हो गए हैं और देखिए कितने अच्छे से आप फ्लावर देख ही रहे हैं, कितने अच्छे से इसके फ्लावर खिल रहे हैं। तो आप भी देर न करते हुए ऐसे ही प्लांट लगा लो जो बिना ही केयर के तैयार होते हैं, भर भर के फ्लावरिंग करते हैं। और मैं इनके फ्लावर को बार बार पकड़ रही हूँ, आप लोग भी दिखा रहे हैं क्योंकि मुझे इनके फ्लावर ना बहुत खूबसूरत लगते हैं। जब ये एकदम से बैंगनी हल्का पर्पल कलर में खिल जाते हैं तो बहुत खूबसूरत लगते हैं फ्रेंड। और छोटे छोटे से खिलते हैं और बहुत सुंदर लगते हैं। जिधर से देखो उधर ही ऐसे लगता है ये इधर से झाँक रहे हैं उधर से झाँक रहे हैं, तो बहुत सुंदर लगता है। तो आप लोग ये वाले प्लांट को ज़रूर लगाइए। देखिए गजब के इनके फ्लावर हैं। तो आप लोगों को आज मैं मॉर्निंग ग्लोरी ही दिखाऊंगी क्योंकि मुझे बहुत सुंदर लगती है। इसका कलर एकदम एकदम गहरा और खिल के नज़र आता है, बहुत गहरा इनका कलर है। कोई हल्के कलर एक पिंक कलर में होती है, लेकिन ये कलर बहुत खूबसूरत लगता है फ्रेंड। तो आप लोग देर ना करते हुए इन प्लांटों को ज़रूर लगाइए। और जैसे मोगरा तो पूरी गर्मी फ्लावरिंग करेगा ही और अलमंडा, ये प्लांट हैं जो बहुत ज़्यादा ही फ्लावरिंग करते हैं फ्रेंड। तो आप लोग अपने गार्डन में लगाइए और बिना ही केयर में आप लोगों को कुछ ज़्यादा केयर भी नहीं करनी पड़ती इनकी। जितनी भी खाद वगैरह आप मिट्टी में डाले होंगे बस उसी में ही ग्रो हो जाएगी और उतने में ही ये फ्लावरिंग करना शुरू कर देती है बिना ही केयर के। बहुत ज़्यादा केयर की ज़रूरत ही नहीं है, ना तो कोई फर्टिलाइज़र जो भी आप किचन से निकालते हैं उसी को आप डाल सकते हैं। देखिए इनकी पत्तियाँ और कितनी सुंदर लग रही हैं। इस तरह की गर्मी में अगर हमें सुंदर से ग्रीन से प्लांट रहे तो बहुत अच्छा लगता है और देखने में भी आँखों को बहुत सुंदर लगता है। तो आप लोग ये बीज को ग्रो करिए और अपने गार्डन में चार चाँद लगाइए और मॉर्निंग ग्लोरी को अपने गार्डन में ज़रूर उगाइएगा, क्योंकि ये जब फ्लावरिंग करती है तो पूरा गार्डन ही फूलों से भर जाता है, बहुत खूबसूरत लगती है। एक प्लांट से हज़ारों प्लांट बन जाएँगे। एक बीज में चार पाँच, एक फ्लावर जब होता है, एक फ्लावर से फिर इनके बीज बहुत सारे, एक चार पाँच तो बीज निकल ही आते हैं, ऐसे बन जाते हैं बीज। तो अगर आपको ज़्यादा बीज नहीं करना तो इनके फ्लावर जब सूख जाएँ तो इनके फ्लावर हटाते जाइएगा तो ये बीज में कन्वर्ट नहीं होंगे और इसके बाद आपके और प्लांट अच्छे से ग्रो होगा और बुशी हो जाएगा। तो मैंने तो पहली टाइम इसको ग्रो किया था तो मुझे बीज की ज़रूरत है तो मैंने बहुत सारे इनके बीज ग्रो कर लिए हैं और बहुत सारे मेरे पास इसके बीज भी हो गए हैं। तो अब ये हमेशा मेरे गार्डन में अपने आप से उग जाती है और खूब अच्छी फ्लावरिंग करती है। तो आप लोग देख सकते हैं, है ना खूबसूरत से मेरे फ्लावर लग रहे हैं गजब के। और आप लोगों को बता दूँ, राखी बेल के भी बहुत सुंदर फ्लावर होते हैं और राखी बेल भी इसी तरह बेल की तरह झौड़ जाती है और इसी टाइम वो भर भर के फ्लावरिंग करती है। तो आप लोग भी राखी बेल को अपने गार्डन में लगा सकते हैं। ये परमानेंट प्लांट है, हमेशा फ्लावरिंग करते हैं, इनको ठंडी गर्मी बरसात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बस इनको थोड़ी सी ठंडा पानी नमी होनी चाहिए मिट्टी में, ज़्यादा सूखने ना पाए तो इसे ये प्लांट सूख जाता है। तो आप लोग बस एक ही चीज़ का ध्यान देना और ये अच्छे से फ्लावरिंग करेगा। बेल में इसको आप कहीं भी लिपटा दीजिएगा, वहीं ये भर भर के फ्लावरिंग करेगा। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो आप लोगों को अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बताइएगा कमेंट में कि ये वीडियो कैसी लगी और मेरे ये फ्लावर कैसे लगे, क्योंकि बार बार मैं यही फ्लावर दिखा रही हूँ, क्योंकि जब मेरे गार्डन में ऐसे फ्लावर खिलते हैं तो मुझे बहुत ही खूबसूरत लगते हैं और अच्छा भी लगता है देखने में। और बहुत सारे पंद्रह बीस फ्लावर खिले हुए हैं फ्रेंड। तो मैं हर बार कहीं इधर कभी उधर काफ़ी सारे इसमें फ्लावर खिले हैं, बहुत सुंदर लग रहा है अभी तत्काल, बहुत अच्छे लग रहे हैं अभी खिले हैं। थोड़ी देर के बाद जैसे ही दस बजते हैं तो ये एकदम से मुरझा जाते हैं, सिकुड़ जाते हैं, फिर नहीं पता चलता कि फ्लावर कहाँ गए। बस सुबह सुबह ही देखो तो एकदम से खिले खिले नज़र आते हैं, बहुत खूबसूरत लगते हैं फ्रेंड।
तो बाय बाय, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और ये रहा मेरा राखी बेल, देखिए राखी बेल का कितना खूबसूरत सा फ्लावर खिला हुआ है और देख सकते हैं आप, है ना। राखी बेल भी अपने गार्डन लगाइए, कहते हैं बहुत शुभ माना जाता है। तो राखी बेल को भी अपने गार्डन में आप लगा सकते हैं। और ये प्लांट आपको नर्सरी में आसानी से मिल जाएँगे, पचास साठ रुपए में राखी बेल मिल जाती है। और ये मॉर्निंग ग्लोरी को तो नर्सरी में शायद बीस तीस रुपए में दे देंगे। वैसे मैंने नर्सरी को तो पता नहीं है, मैंने अमेजोन से इसके बीज ही मंगवाए थे। प्लांट भी आते हैं इनके छोटे छोटे, तो नर्सरी से आप ले सकते हैं। तो बाय बाय, लव garden.